Hello friends, welcome back to my channel. तो आज की जो मेरी रेसिपी बहुत ही फेमस रेसिपी है हमारे पंजाब की। जी हाँ, मक्की दी रोटी ते सरों दा साग, कहावत तो सुनी होगी। तो आज मैं शेयर करने जा रही हूँ सरसों के साग की रेसिपी। सरसों का साग जो होता है सरसों के पत्तों से, मेथी, पालक, मूली के पत्ते एंड बथुआ से बनता है। इसको गर्म करके हम इसका मिक्सचर बनाते हैं। तो यहाँ पे आपको पता ही यूके में जिस जगह पे हम रहते हैं वो जगह फ्रेशली साग नहीं मिलता, तो ये कंटेनर का जो मिक्सचर वाला साग है वो हम लेके आए हैं। प्रोसेस जो है मैं आपको कम्प्लीटली बताऊंगी। जब मेरे को फ्रेश वेजिटेबल्स मिलेंगी तब मैं वो भी आपके साथ शेयर करूंगी। सरसों का साग बनाने के लिए मसाला जो था बहुत डलता है। यहाँ पे मैंने फाइव अनियन लिए हैं बड़े वाले, ग्रीन चिली लिए हैं, जिंजर लिया है एंड गार्लिक लिया है। गार्लिक बहुत डलता है इसमें। तो यहाँ पे मैंने फोर टू फाइव यहाँ पे टमाटोज़ लिए हैं, दो बड़े चम्मच यहाँ पे मैंने आ, हमारे मक्की के आटे के लिए। तो सबसे पहले इसका कुकिंग प्रोसेस में चलते हैं। एक बड़ा चम्मच ऑयल का लेकर के इसमें ज़ीरा, हमारे जिंजर गार्लिक के जो पेस्ट है वो ऐड करेंगे। इसको गोल्डन ब्राउन होने तक हम इसको भूनेंगे। इसके बाद हम ऐड करेंगे हमारे अनियन। तो अनियंस को अच्छी तरीके से रोस्ट कर लेंगे। थोड़ी देर के बाद इसमें ऐड करेंगे हम हमारे ग्रीन चिली एंड टमाटोज़। इसको अच्छी तरीके से रोस्ट होने के बाद अब मैं इसमें ऐड करूँगी one teaspoon salt, one teaspoon turmeric powder, half teaspoon red chilli powder, because मैंने फाइव टू सिक्स यहाँ इसमें ग्रीन चिली ऐड की हैं, वन टीस्पून गरम मसाला, वन टीस्पून कसूरी मेथी, वन टीस्पून धनिया पाउडर। इन सभी मसालों को हम अच्छी तरीके से इसमें मिक्स कर लेंगे और हमारे जो मसाला है अनियन का, हमारा जिंजर गार्लिक पेस्ट जो भी है, हम इसको अच्छी तरीके से इसको भून लेंगे। इसको हम सेवन टू एट मिनट के लिए अच्छी तरीके से कुक करने के बाद अब इसमें ऐड करेंगे हमारा साग। मसाले का बहुत बड़ा रोल होता है। अगर आपका मसाला अच्छी तरीके से कुक नहीं होता है, भुना हुआ नहीं होता है तो स्मेल सी आती है। तो सरसों के साग में तो खास करके आपका जो मसाला है वो अच्छी तरीके से, कोई भी वेजिटेबल हो, मसाला तो अच्छी तरीके से कुक होना चाहिए। अब इसमें ऐड करूँगी मैं हमारे दो बड़े चम्मच हमारे मक्की के आटे के। जी हाँ, मक्की का आटा जो होता है नॉर्मली जब आप इसकी लीव्स को गर्म करते हैं, मैश करते वक्त, घूंटते वक्त ही आप इसको मक्की के आटे को डाल देते हो। मार्केट से कंटेनर आए थे, मुझे नहीं पता था, तो इसलिए मैंने मक्की का आटा जो है वो अब ऐड कर दिया है। तो ये अच्छे से कुक हो गया है। इसको सेवन टू एट मिनट्स के कुक होने के लिए रखेंगे। तो ये बबल्स जब आ जाएँ तो समझिए साग बन चुका है। इसके बाद एक बड़ा चम्मच घी का लेंगे, उसमें हम अपना ginger, green chilli, red chilli add करेंगे और इसको अच्छे से रोस्ट करने के बाद इसका जो इसके बने हुए कुक्ड साग के ऊपर इस तरीके से इसको स्टर कर देंगे। तो ये हमारा सरसों का साग बनके तैयार है। इसके ऊपर आप बटर अप्लाई कीजिए, गार्निश कीजिए एंड मक्की की रोटी के साथ इसे इंजॉय कीजिए। मक्की की रोटी की जो रेसिपी है वो मेरी नेक्स्ट वीडियो में है, तो please do watch it. If you do like my video please do like, comment and don't forget to subscribe my channel. Till then guys, bye, take care.